अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, उसके बाद अब हम पढ़ने लगे हैं प्रोग्रामिंग की टाइप्स, ठीक है। दो बेसिक टाइप्स आ जाती हैं, एक अनस्ट्रक्चर्ड और एक स्ट्रक्चर्ड, ठीक है। स्ट्रक्चर्ड से ही आपको समझ आ रही होती है कि जिसका कोई ना कोई स्ट्रक्चर है, जैसे इंसान की बॉडी है, सर है, नीचे उसका स्केल्टन है पूरा, ये उसका स्ट्रक्चर है ना। अब अगर फॉर एग्जांपल ऐसे इधर हमारे पास कोई चीज़ पड़ी हुई होती है जिसमें कोई हड्डियाँ नहीं होती, कोई कुछ नहीं होता, तो वो एक उसका अनस्ट्रक्चर्ड है, यानी कि कोई उसकी बॉडी की कोई उसके यहाँ स्ट्रक्चर नहीं बना हुआ। तो यही प्रोग्रामिंग में भी आ जाता है कि जब हम लोग पूरा एक स्ट्रक्चर बना के लिखते हैं ना कि यहाँ पर हमने प्री प्रोसेसर ऐड करना है, फिर मेन फंक्शन ऐड करना है, फिर ये फिर ये, पूरा एक स्ट्रक्चर बना के काम करते हैं, तो वो हमारी स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग हो जाती है। जब एवं हम लोग मतलब आगे पीछे काम करवा रहे होते हैं ना, कोई हमने सिंपल मॉड्यूल नहीं बनाए हुए होते, <clears throat> तो वो आ जाता है unstructured programming. The entire logic of the program is implemented in a single module. एक फंक्शन के अंदर आप सारा काम करवा रहे होते हैं। The program written in these language are error prone, difficult to understand, modify and debug. ठीक है, इनको अंडरस्टैंड करना मुश्किल होता है कि आपने पूरा एक ही एक ही स्टेटमेंट के अंदर आपने सारा कुछ घुसाया हुआ है, तो कोई उसमें समझ नहीं आएगी कि आपने कौन सा काम कहाँ पे। अगर आपका एरर भी आ जाता है उसको फाइंड करना मुश्किल हो जाता है, डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड समझना उसको मुश्किल हो जाता है, मॉडिफाई अगर आपने उसमें कोई चेंजिंग करनी है तो वो मुश्किल हो जाता है, और डिबग कहीं पर एरर आ रहा है आपने उसको डिबग करना है तो वो भी आपके लिए मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि आपको समझ ही नहीं आएगी कि आपने कहाँ से चेंजिंग करनी है। फिर हमारे पास स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग में ज़ाहिर है उसकी उलट आ जाएगा कि जब आप हर मॉड्यूल को मतलब कर रहे होते हैं, अच्छे से डिफाइन कर रहे होते हैं, तो वो हमारे पास स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग आ जाती है। जिस तरह अगर फॉर एग्जाम्पल पहले भी मैंने आपको एग्जाम्पल दी थी कि कैलकुलेटर का प्रोग्राम लिखना है तो उसमें सबसे पहले आप ऐड का बनाएंगे, ठीक है, कि आप एडिशन करवा रहे हैं, इसमें पूरा ऐड का लिखेंगे। अब अगर ऐड में गलती आ रही है तो डायरेक्ट जाके आप ऐड को ठीक कर लेंगे, तो ये हमारे पास आ जाती है स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग, ठीक है। तो क्या आता था, entire logic of the program is divided into number of smaller module और function, each module is a piece of code that implemented different functionality. कि जिस तरह आपने ऐड का बनाया तो ये ऐड करवा रहा है सिर्फ नंबर को, हर एक की अपनी डिफरेंट फंक्शनैलिटी होती है, हर डिफरेंट फंक्शन होता है जो हर एक अपना परफॉर्म कर रहा होता है। The main module call other module when they are needed to execute. हर जो मेन मॉड्यूल है, जिस तरह ये कैलकुलेटर का हमने बनाया तो ये मेन मॉड्यूल है, तो ये सबसे पहले अगर इसने ऐड करवाना है तो ऐड वाले को कॉल करेगा। तो जो मेन मॉड्यूल होता है वो जब उसको ज़रूरत होती है तो वो अगले मॉड्यूल्स को कॉल करता है। It it is an easy and simple technique to write program. The program written in these language are easy to understand, modify and debug. There is also less possibility of error in the program. इसमें एरर आने के भी चांसेस कम होते हैं क्योंकि हमारे पास छोटे छोटे मॉड्यूल बने हुए होते हैं और जिसको हमने चेंज करना होता है हम उसको जाके देख लेते हैं। जिस तरह ये देखें कि मेन फंक्शन में सारा ये गड़बड़ हुई भी है अनस्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग, और ये स्ट्रक्चर्ड है कि फंक्शन कॉल कर रहा है पहले एक को फिर दूसरे को, तो ये मतलब एक अच्छी टेक्निक है कि हम जब उसको स्ट्रक्चर बना के उसमें से काम करवा रहे होते हैं।